भाई बात करेंगे पठान की डे 11 Daman और माइकल मूवी की day two box office collection के बारे में। तो भाई शुरू करते हैं। तो भाई पठान की day 11 India net collection हुआ है 20 से 23 करोड़, जिसमें हिंदी बेल्ट पर 19 से 20 करोड़ कमाया है और तेलुगु तमिल मिलाकर के तकरीबन 1 से 2 करोड़। इसी हिसाब से पठान की टोटल हिंदी बेल्ट कलेक्शन होता है 370 करोड़ से ज़्यादा और तेलुगु तमिल मिलाकर के 14 से 15 करोड़ और ऑल इंडिया नेट कलेक्शन होता है तकरीबन 400 करोड़। अगर वर्ल्ड वाइड की बात करें दोस्तों, डे 11 कलेक्शन हुआ है तकरीबन 45 करोड़ से ज़्यादा और इसी हिसाब से 11 दिन की टोटल वर्ल्ड वाइड कलेक्शन होता है तकरीबन 770 से 780 करोड़। भाई अच्छी ग्रोइंग दिख रही है वीकेंड पे। आज संडे है, ये जो बढ़ोतरी है और ज़्यादा होगी बोल करके आशा है। और इसी दमदार कलेक्शन के साथ पठान दंगल मूवी को मात दे के बॉलीवुड की थर्ड रैंक वाली मूवी बन चुकी है और कल ही बेशक कल ही केजीएफ की 434 करोड़ वाली कलेक्शन को काट के सेकंड रैंक पे आ ही जाएगी। मुझे तो स्ट्रांगली एहसास हो रहा है गाइस के पठान बॉलीवुड की नंबर वन मूवी बन जाएगी अपनी life time life time collection के साथ। वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के मामले में सिर्फ 11 दिन के कलेक्शन के साथ सेवेंथ रैंक वाली मूवी बन चुकी है पठान। अगर बात करें Sandeep Kishan starrer Michael movie की day two box office collection के बारे में, तो ये मूवी अपनी दूसरे दिन वर्ल्ड वाइड 3 से 4 करोड़ कमाए हैं और दो दिन की टोटल कलेक्शन होता है 6 से 7 करोड़। और Daman मूवी की डे टू कलेक्शन है 20 से 30 लाख और दो दिन की टोटल कलेक्शन होता है 50 से 60 लाख। पठान का बुरा असर दिख रहा है ये दोनों फिल्म के ऊपर, इसका बखूबी एहसास हो रहा है गाइस। आपको क्या लगता है ज़रूर कमेंट करना। Thanks for watching, have a nice day, take care guys.